प्रण्स आज का टॉपिक है रिवर्स विंग कैसे कराएं चलिए वीडियो शूरू करते हैं अगर आपको टेस्ट क्रिकेट में खासकर टेस्ट क्रिकेट में अगर सर्वाइव करना है तो आपको रिवर्स विंग कराना बहुत ही जादा जरूर है अगर आपको रिवर्स विंग नहीं आती तो आप टेस्ट क्रिकेट में सर्वाइव नहीं कर सकते क्योंकि जब आप पुरानी बॉल से बॉल बॉलिंग कराओगे और अगर पुरानी बॉल से बॉल रिवर्स नहीं करा सकते हो तो विकेट लेने में बहुत जादा मुश्किल हो लिए आपको बहुत ज्यांदा प्ञानी काने यह थो क। बहुत बहुत ज्यादा करना हुआ है लग और reverse swing अच्छी होगी तो आप cross seam करागे ball को पहले rough करो फिर उसके बाद आप उस पे अच्छे से work करो फिर आपको क्या करना है जैसे आपको अंदर की side reverse करानी है तो आपको जो shiny part है वो अंदर की side रखना होगा और जब हम नई ball से swing कराते हैं तो हम जो हमारा wrist आउसे सीधी रखते हैं पर reverse swing में हमें थोड़ा action को sling करना होगा थोड़ा भार की तरह तरफ से balling करानी पड़े होगी थोड़ा open chest होना पड़ेगा फिर हमें जोर से जोर से effort लगाना पड़ेगा जोर से आप बाहर की तरफ कराओगे ball air में तो बाहर जाएगी पर जब ball wicket पे या batsman की close जाएगी तो पड़की एकदम अंदर जाएगी और friends एक चीज बहुत जादा important है speed अगर आपके पास speed नहीं होगी तो आप batsman को beat नहीं कर सकते पहले आपको अपनी speed increase करनी होगी उसके लिए मैंने एक video बनाई है आप पहले वह जाके देखें कि आप अपनी balling speed कैसे बढ़ा सकते हैं फिर उसके बाद आप reverse swing पर work करें और अगर आपकी speed है 140 या 130 से उपर है फिर आप उसके बाद पुरानी ball से balling करों आप जितनी जदा balling करोगे जितनी जदा ball पर मेनद करोगे और जितनी जदा आप नैट्स में balling करोगे उतनी ज्यादा आप reverse swing करा पाऊगे क्योंकि reverse swing कराना बहुत ही मुश्किल है baller को बहुत ज्यादा effort लगाना पड़ता है और जब भी आपको reverse swing करानी है आपको ball उपर फैक नहीं है आपको ball को swing होने का time देना है आपको छोटी ball या bombser नहीं करानी ball को waste नहीं करना जित्ता हो जगे ball को उपर खिलाओ मतलब good length पे खिलाओ या drive लगवाओ batsman drive मालने जाएगा जब ही वो beat होगा LV या ball होने के चाहन जादा है friends वीडियो अच्छी लगे तो like करना और जो मेरे चैनल पे नए है please चैनल को subscribe कर दो मैं इसी वीडियो लाता रहोंगा और मुझे comment box में बताना कि आपका favorite river swing का baller कौन था